नमस्कार, आइए आज हम इस Gents sweater के साइज़, फंदे और बुनाई की बात करेंगे। तो सबसे पहले हम इसके फंदों की बात कर लेते हैं। नीचे 110 फंदे डालकर बॉर्डर बुना गया है। बॉर्डर के बाद 10 फंदे बढ़ाए गए, 120 फंदों से ऊपर की बुनाई करी गई है। चेस्ट तक आने के बाद मुड्ढे में जो फंदे घटाए गए हैं वो दोनों तरफ लगभग चौदह चौदह फंदे या पंद्रह फंदे के आसपास घटाए गए हैं। जैसा कहते हैं, पहली सिलाई में पांच फंदे, फिर अगली सिलाई में चार फंदे, फिर तीन, फिर दो, फिर एक, इस तरह से चौदह पंद्रह, फोर्टीन फिफ्टीन स्टिचेस नीचे मुड्ढे में घटा दिए गए। ऊपर जो मुड्ढा है इसमें लगभग बीस फंदे हैं, तो दोनों तरफ बीस बीस फंदे हैं, नीचे मुड्ढे में घट गए, बाकी फंदे गले में घटाए गए हैं। स्वेटर देखने में बहुत सुंदर लग रहा है और बनाने में बहुत ही आसान ये बुनाई है। नौ नंबर की सिलाई पर थोड़ा टाइट जैसा ही बुना गया है, बहुत लूज बुनाई नहीं है, तो इस बात का हमें ख्याल रखना है। पीछे का पल्ला बैक पोर्शन प्लेन बुना गया है। तो आइए अब हम आगे देखते हैं इसकी साइज की बात। इसकी लंबाई लगभग 24 इंच प्लस के करीब है। चौड़ाई जो है वो अठारह छत्तीस इंच चेस्ट। इसका तीरा जो है, ऊपर का हिस्सा जो होता है, ये लगभग 16 इंच के आसपास है। गले की गहराई घटाने के समय 9 इंच और बॉर्डर बनाने के बाद 7 इंच दिखाई दे रही है। मुड्ढा साढ़े आठ नौ इंच घटा हुआ दिखाई दे रहा है, फिर उसके बाद बॉर्डर बन के थोड़ा कम हो गया। बाहाँ के बॉर्डर में लगभग 130 फंदे हैं और गले के बॉर्डर में लगभग 170। तो आइए अब बुनाई की बात शुरू करते हैं। ये हमारी छह फंदे की पट्टी है, छः छः फंदों की सिक्स स्टिचेस की ये पट्टियां हैं। बीच में ये दो फंदे की धारी गई है। तो ये जितनी भी पट्टियां हैं दो दो फंदे की धारी है। कोई भी हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। आप इसको छः की जगह आठ भी कर सकते हैं इन फंदों को, इस धारी को दो की जगह तीन फंदों की भी कर सकते हैं। तो ये सब फ्लेक्सिबल होता है, आपकी इच्छा होती है, आप अपने हिसाब से फेरबदल कर सकते हैं। ये जो दो फंदे हैं ये सीधी तरफ भी उल्टे बुने गए हैं और उल्टी तरफ भी उल्टे बुने गए हैं। यहाँ पर साइड में मैंने दो दो फंदे एज स्टिचेस किनारे के लिए लिए हैं, तो आप फंदे इस हिसाब से लेंगे। अब बुनाई क्या है वो अब हम देख लेते हैं। जैसे ये हमारी रो वन पहली सिलाई है, तो साइड के फंदे मैंने उल्टे बुने, दो फंदे मेरे उल्टे हैं। अब उसके बाद ये मैं एक दो तीन चार, चार फंदे मैंने बुन लिए हैं। अब ये पांचवा और छठा, ये जो दो फंदे हैं अभी इनमें हमें काम करना है। इन दो फंदों को मैं सीधे हाथ की सिलाई पे ले गई और जो इसमें पांचवा फिफ्थ स्टिच है इसको मैं फिर से उल्टे हाथ की सिलाई पर ले गई और छठे फंदे को मैं इस सिलाई पर ले आई।
तो इन दो फंदों को हमने एक तो क्रॉस किया और एक फंदे को स्लिप किया।
अब ये फंदे को मैंने बुना तो इन छह फंदों का काम हो गया। आगे के दो फंदे जो हैं ये मैंने उल्टे बुने, तो फिर से ये एक, दो, तीन, चार, चार फंदे बुन लिए। ये दो फंदे सीधे हाथ की सिलाई पे ले गई, पांचवें फंदे को उल्टे हाथ की सिलाई पे ले गई और छठे फंदे को मैं सीधे हाथ की सिलाई पर ले आऊंगी। बस इसमें ये ध्यान रखना है कि ये ट्विस्ट ना हो जाए, फंदा सीधा रहे, है ना। ये हमने स्लिप करा के सीधे हाथ की सिलाई पे ले लिया छठे फंदे को। अब ये हमारा छठा फंदा है, इसको सीधा बुना और जो साइड के फंदे हैं इनको हमने उल्टा बुन लिया। अब आ गए हम उल्टी सिलाई, बहुत आसान क्योंकि पूरी हमको उल्टी बुननी है। तो उल्टी सिलाई बुनकर फिर मैं मिलती हूँ आपको। अब हमारी दो सिलाइयाँ पूरी हो गई। रो थ्री तीसरी सिलाई पर हम आ गए। साइड के फंदे हमने उल्टे बुन लिए। अब हमारे डिज़ाइन के जो फंदे हैं इन पर हम आए, तो हमने एक, दो, तीन, तीन फंदे बुने। अब चौथे और पांचवें को हमने सीधे हाथ की सिलाई पर ले गए और जो ये चौथा वाला फंदा है इसको हम फिर से उल्टे हाथ की सिलाई पे ले गए और इस पांचवें फंदे को हमने उतार कर स्लिप कराकर सीधे हाथ की सिलाई पर ले लिया। अब दो फंदों को हमने सीधा बुना और तो हमारे छह फंदों की बुनाई हो गई। बस बीच के फंदे हमने उल्टे बुन लिए। फिर से एक बार देख लेते हैं, एक, दो, तीन, तीन को बुना, चौथे और पांचवें को हम सीधे हाथ की सिलाई पर ले गए, चौथे फंदे को वापस उल्टे हाथ की सिलाई पर और
पांचवें फंदे को फिफ्थ स्टिच को स्लिप कराते हुए हम सीधे हाथ की सिलाई पर ले गए बिना बुनते हुए। अब उसके बाद ये जो दो बचे ये फोर्थ और सिक्स्थ है, तो अब आप समझ ही गए हैं बुनाई को। तो इस तरह से हम इसको बुनते हुए जाएंगे।
बस फिर ये हमने उल्टा बुन लिया, तो हमारी तीन सिलाई हो गई। फोर्थ रो उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बुनी जाएगी। तो ये पूरी बुनकर फिर मैं मिलती हूँ आपको। ये देखिए चार सिलाइयाँ हो गई हमारी और ये हमारी धारी ये जो इधर की तरफ सीधे हाथ की तरफ झुक रही है तो ये झुकने लगी है। अब हम आ गए पांचवी फिफ्थ रो, ये हमने उल्टे बुन लिए फंदे। अब यहाँ पर एक सीधा और दो सीधा, ये तो दिख रहा है ना हमको कि ये इधर घुमाना है, है ना। तो बस इस बार तीसरे और चौथे को हमने लिया सीधे हाथ की सिलाई पर, तीसरे फंदे को हम ले गए उल्टे हाथ की सिलाई पर, चौथे को हमने स्लिप करा लिया। अब ये जो तीन फंदे हैं इधर हमारे, इनको हमने सीधा बुन लिया, बीच के फंदों को उल्टा बुन लिया। एक बार फिर से देख लेते हैं, एक, दो, है ना। अब इन दोनों में पलटना है, इन दोनों को उठाया ऐसे और इसको हम ले गए उल्टे हाथ की सिलाई पर, इसको हम ले आए सीधे हाथ की सिलाई पर। स्लिप कराया है, बुनना है नहीं, आगे के तीन फंदों को बुन दिया। बहुत आसान बुनाई है और स्वेटर में कितनी सुंदर लग रही है ये आपने देखा, बहुत ही बढ़िया बुनाई लग रही है। अब ये हमारी छठी सिलाई पूरी उल्टी है, तो ये बुनकर फिर मैं मिलती हूँ। ये छठी सिलाई हमने पूरी करी। अब हम आ गए सेवेंथ, सातवीं सिलाई पर। तो देखिए ये हमारी लाइन टेढ़ी होकर जा रही है, ठीक है ना। समझ में आ गई ना बुनाई। कमेंट बॉक्स में कमेंट करा करें, बुनाई अच्छी लगती है तो लाइक का बटन दबाया करें। अब लीजिए, ये हमने एक फंदा सीधा बुना और इन दोनों को पलटना है। पीछे वाले को हम ले गए उल्टे हाथ की सिलाई पर और इसको ले आए इधर, स्लिप करा लिया है ये। अब एक, दो, तीन और चार, ये फंदे बुन लिए, दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा और इन दोनों को ट्विस्ट कराना है, अलटना पलटना है। इसको उल्टे हाथ की सिलाई पर ले गए, इसको सीधे हाथ की सिलाई पर ले आए। एक, दो, तीन और चार, दो फंदे साइड के उल्टे। बस अब इस सिलाई को पूरा उल्टा बुनना है। ये देखिए, ये जो स्लिप कराया हुआ फंदा था ये यहाँ पर है, बस इसको हम नॉर्मल उल्टा बुन देते हैं। बुनाई तो बहुत ही आसान है, हम तो बहुत आसान बुनाइयाँ ही लाते हैं, एकदम बिगनर फ्रेंडली डिज़ाइन होते हैं। तो देखिए अभी हमको थोड़ा सा काम और बाकी है। तो ये हमारी आ गई नाइन्थ रो, नवी सिलाई, दो साइड के उल्टे बुने हमने। अब देखिए ये हमने फिर से उतारे, ये हमारे लास्ट है सीधी सिलाई, दस लाइन का ये डिज़ाइन है। फिर से इनको पलटा हमने, इसको इधर ले गए और ये वन टू थ्री फोर और फाइव, पांच फंदे सीधे बुन दिए। ये डिज़ाइन हमारा पूरा हो गया है। अब बस, अब इसको मैं दोबारा एक बार दिखा देती हूँ फिर से आपको। ये देखिए आखिरी बार है, ये हमने इस तरह उतारा और ये बुना, इसको स्लिप करा लिया है। पांच फंदों को ये हम सीधा बुन रहे हैं। साइड के जितने भी फंदे हैं आपके उनको आप उल्टा बुन लीजिए। ये हमारी आ गई दसवीं सिलाई जो पूरी उल्टी बुनी जाएगी। देखिए ये हमारा स्लिप कराया हुआ फंदा है, इसको हम बुन रहे हैं।
एकदम बिगनर फ्रेंडली डिज़ाइन है।
तो ये लीजिए, ये दस सलाइयाँ बुनकर हमने अपना डिज़ाइन पूरा बुन लिया है। बस इन्हीं दस सलाइयों को दोहराना है। फिर अब इस बार हम आएंगे तो यहाँ पर हमको ये ट्विस्ट करना है। तो बहुत आसान आसान सी बुनाई है।
अब ऊन कितनी लगी है प्रश्न ये उठता है। तो देखिए हर ऊन का अपना अलग-अलग वज़न होता है। इसमें लगभग 375 ग्राम ऊन लगी है मान लीजिए। और एक और बहुत ज़रूरी बात, हाथ के बुने हुए स्वेटर यूज़ करने पर, धोने पर उनका थोड़ा सा साइज़ बढ़ जाता है। आशा है आज का यह वीडियो आपको अच्छा लगा है। sarada knitting channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर, तब तक देखते रहिए sarada knitting। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।